नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं न्यूज़ दोस्तों, आज की जानकारी मध्य प्रदेश के समस्त सरकारी प्राथमिक और माध्यमिक स्कूलों के समस्त शिक्षकों के लिए बेहद खास है।
टुडे।
कक्षा एक से आठवीं तक स्कूल के जो है इकतीस मार्च तक बंद है, आप सभी को पता है। और उसके बाद भी जो है कोरोना के संक्रमण की स्थिति को देखने के बाद जो है उसका खोलने का फैसला लिया जाएगा, लेकिन मूल्यांकन कैसे, पर अभी तक यह महत्वपूर्ण कार्य नहीं हो पाया, क्योंकि इसके दिशा निर्देश और राज्य शिक्षा केंद्र से एक पत्र भी जारी हुआ था कि जनवरी, फरवरी और मार्च में मूल्यांकन होना है, लेकिन जो है प्रोजेक्ट के संबंध में वर्कशीट बच्चों तक अभी नहीं पहुंची है। तो इस विषय में विस्तार जानकारी जानेंगे, लास्ट तक आप देखें, इस पर अपने विचार जरूर लिखें। वीडियो शुरू करते हैं, let's go. तो दोस्तों, मध्य प्रदेश एमपी बोर्ड कक्षा एक से आठवीं तक के बच्चों के लिए नहीं हुआ ये महत्वपूर्ण काम, कैसे होगा मूल्यांकन? दोस्तों, मध्य प्रदेश में पहली से आठवीं कक्षा तक के लिए प्रदेश के सरकारी स्कूलों में छात्रों का मूल्यांकन और प्रोजेक्ट के आधार पर किया जाएगा। इसके लिए अर्धवार्षिक मूल्यांकन जनवरी महीने में और वार्षिक मूल्यांकन फरवरी और मार्च महीने में किया जाना है। बावजूद इसके अब तक स्कूलों द्वारा बच्चों के प्रोजेक्ट की टॉपिक नहीं बांटी गई है, जिससे प्रदेश भर में पहली से आठवीं कक्षा तक के बच्चों के लिए परेशानी बढ़ने वाली है। दरअसल मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने ऐलान किया था कि पहली से आठवीं तक की कक्षाएं 31 मार्च तक बंद रहेंगी। इसके बाद इन कक्षाओं के विद्यार्थियों का मूल्यांकन वर्कशीट और प्रोजेक्ट के आधार पर किए जाने के निर्देश विभाग द्वारा दिए गए थे। मूल्यांकन के लिए जनवरी में टेस्ट लिए जाएंगे, जिसमें 60% अंक वर्कशीट के लिए, वहीं 40% अंक प्रोजेक्ट के लिए मान्य किए गए थे। बावजूद इसके प्रदेश के बच्चों को अब तक प्रोजेक्ट के लिए विषयों की जानकारी नहीं दी गई है। वहीं स्कूल भी इस मामले में दुविधा की स्थिति में, जिसका खामियाजा बच्चों को भुगतना पड़ सकता है। ज्ञात हो कि इस संबंध में माध्यमिक शिक्षा मंडल ने सभी शासकीय स्कूल के लिए निर्देश जारी किए थे, जिसमें कहा गया था कि विद्यार्थियों की अर्धवार्षिक मूल्यांकन 20 से 31 जनवरी के बीच, वहीं वार्षिक मूल्यांकन 10 से 25 फरवरी और 8 से 20 मार्च के बीच किया जाएगा। रिजल्ट का निर्धारण भी अर्धवार्षिक वार्षिक परीक्षा के प्राप्त अंकों के आधार पर किया जाएगा। पहली और दूसरी कक्षा के बच्चों के लिए अभ्यास पुस्तिका दी जाएगी, जिसे उन्हें घर पर ही रहकर पूरा करना है। वहीं तीसरे से आठवीं तक के बच्चों को वर्कशीट के साथ साथ प्रोजेक्ट वर्क दिया जाएगा। जहां एक तरफ बच्चों को वर्कशीट में प्रश्नों के उत्तर को पूरा करना होगा, वहीं चालीस प्रतिशत अंक बच्चों को प्रोजेक्ट के माध्यम से दिए जाएंगे। प्रोजेक्ट घर में उपलब्ध रोजमर्रा की सामग्री के आधार पर बनाए जाएंगे, जिसमें बच्चे घर वालों की सहायता लेंगे। हालांकि इस मामले में विभागीय अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश दिए गए कि किसी विद्यार्थी का प्रोजेक्ट वर्क पूरा नहीं होने पर या प्रोजेक्ट अधूरे रहने पर उसे पिछले कक्षा में जाने से रोका नहीं जाएगा, यानी कि उसका कक्षोन्नत किया जाएगा। बावजूद इसके प्रोजेक्ट की स्पष्टता नहीं होने की वजह से प्रदेश के स्कूलों में अपने बच्चों को प्रोजेक्ट के विषय उपलब्ध नहीं कराए गए और ना ही उनसे प्रोजेक्ट बनवाया गया है। ऐसी स्थिति में जनवरी के तीसरे सप्ताह से शुरू होने वाले मूल्यांकन कार्य में बच्चों के अंकों का मूल्यांकन किस तरह किया जाएगा, यह बड़ा सवाल है। तो दोस्तों, इस पर अपने विचार लिखें, जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।